हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल केयल स्टडी फ्रेंट्स एम्पी टेट वर्ग दो मैंस एक्जाम के लिए साइन्स में ये हमारे केमिस्ट्री की अगली किलास रहेगी इसमें हम पढ़ेंगे आप बाहू का सिध्धान्त ठीक है तो इससे पहले हमारी आठ क्लास हैं हो गई है जिसमें आपके पातरता परिक्षा के सलिवस के अकॉर्डेंग ही क्लासों को रखा गया है तो ये सारी की सारी क्लास हैं बहुत ही इंपोटेंट है इनकी अलग से हमने प्लेलिष्ट बना दी है आप सारे से संदेख सकते हैं तो हमने जो फर्ष्ट क्लास से मिलकर बना होता है तो परमानू सरचना परमानू के बारे में किस विद्वान ने क्या कहा है इस सारी चीजे हम पढ़ चुके हैं डाल्टन ने क्या कहा परमानू सिध्धान्त की बारे में सबसे पहले जो परमानू का सिध्धान्त है वो किस ने दिया था या परमानू जो पिद्वान आते गए किसने क्या कहा परमाणूं के बारे में रदर फोड ने क्या कहा नाभिक के बारे में किसने बताया एलेक्टरोन प्रोटोन न्यूट्रोन क्या होते हैं मूलकड क्या कहलाते हैं इस सारी चीजें हम कवर कर चुके हैं इससे जो पिछला लेक्चर था उसमे हम self कहते हैं ये क्या होती है इसके बाद आपको बताया था ओपकशा या ओप sel क्या कहलाती है तो ये सारी चीज़ें हम cover कर चुके हैं आज के सेशन में हम पढ़ेंगे आप बाहू का सिद्धान्थ क्या पड़ेंगे आप बाहू थेवरी पड़ेंगे क्योंकि यहां से question पूचन पूश लिए जाते हैं और ये आपके chemistry के important सिद्धान्थ हैं आपको इनको तो याद रखना ही है क्योंकि यहीं से आपके chemistry की सुरुनात होती है अभी आप आँगे चल कर आवर्त सारणी पढ़ेंगे तो वहाँ जो तत्व हैं हर एक का परमानु जो है किर्मान खोगा द्रबमान संख्या होगी यह सारी चीजें आपको कवर करा चुके हैं तो सारे सेशन आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट बनी हुई है ठीक है आईए स्टार्ट क चलिए हमारा परमानु है तो परमानु के अंदर आपके जो है मूलकन कुछ उपस्थित होते हैं जैसे परमानु के अंदर क्या होता है आपका नाभिक होता है अब नाभिक में कौन-कौन से मूलकन होते हैं तो आपके यहाँ पर प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होत जाता है वही इस सिध्धान्त में देखने को मिलता है तो एक question direct पूछ लिया जाता है और question देगा आपसे कि बताइए कौन सा एक सिध्धान्त है जो मतलब जो रसायन वैग्यानिक है उनकी नाम पर नहीं है तो वो आपका आप बाहु सिध्धान्त है आपको यहां पर confirm कर दें कि जो आप बाहु है यह किसी आपके वैग्यानिक नहीं है ठीक है बलकि यह एक सब्द है तो आपको याद रखना है अब हम एस समझ लेते हैं कि जो आप बाहु सिध्धान्त है वो आप बाहु ने दिया होगा जो की बिलकुल ही गलत है यह कोई आपके scientist नहीं है ठीक है यह मात्र एक आपका सब्द है जर्मन भासा का और इसका अर्थ क्या होता है वही यहां पर हम देखेंगे और आपने खुब पड़ा होगा 1S, 1, 1S, 2, 2S मतलब इस तरीके से जो electronic बिन्यास होता है तो यह चीजें यहां पर हम cover करेंगे ठीके तो देखिए सबसे पहले आप बाहू सिद्धान्त जो है यह क्या होता है तो आप बाहू सब्द समझे यह एक जर्मन भासा का सब्द है पहला question यही बन सकता है आप बाहू किस भासा का सब्द है तो जर्मन भासा का मतलब question इतना छोटा सा है लेकिन आप यहाँ पर confused हो सकते हैं तो थोड़ा सा समझ कर चीजों को clear करिएगा ताकि आप यहाँ पर कोई भी question उट करके आ जाए क्योंकि एक एक point से बच्चे धर धर हो जाते हैं तो आपको एक point से भी उपर रहना है ठीक है मतलब एक number तो जो होता है न एक number आपके selection को रोक भी सकता है और selection करवा भी सकता है तो चीजों को बारीकी से समझ करके पढ़ना है आपको ठीक है तो जो आप बाहु है यह किसी विद्वान के नाम पर नहीं है वलकि एक जर्मन भासा का सब्द है और इसका अर्थ क्या होता है तो या तो हम कह सकते हैं रचना करना या फिर कह सकते हैं कि एक एक करके जोडने का सिध्धान्त मतलब इसमें जो electron है इसमें उर्जा इस्तर का खेल होता है तो यह हम आपको बता चुके हैं कक्षक्या कहलाते हैं और आपके उपकक्षक्या सबसेल क्या होती है और उर्जा इस तर किस तरीके से कहां पर इलेक्ट्रोन भरे जाएंगे तो इतना आप समझ गए होंगे आप बाहु जर्मन भासा का सब्द है और इसका अर्थी होता है एक एक करके जोड़ना अब देखिए सब सेलों में अब आप कहेंगे सब सेलें क्या होती है तो इससे पिछला लेक्चर जरूर देखें क्योंकि आपको हमने सब से पहले तो क्या बताया था मान के चलिए यह हमारा क्या है परमानू है ठीक है अब परमानू जो होता है इसके अंदर क्या होता है यह आपका नाभिक हो गया अब देखिए यहां पर क्या होता है आपके जो है कई कक्षाएं होती है जिसमें आपके एलेक्टरॉन क्या कर रहे होंगे चक्कल लगा रहे होते हैं तो इन्हीं को हम नाम देते हैं इन कक्षाओं को आपको बताया था क्या नाम जैसे एह हमारी के कक्षा हो गई ठीक है फिर आपकी एल कक्षा हो गई एम कक्षा हो गई तो जो नाविक के सबसे नकट स्थित होगी वो सबसे कम उर्जा वाली कक्षा होगी फिर थोड़ी दूर जो रहेगी उससे ज़्यादा और जो सबसे दूर कक्षा एस्थेत होती है वो सबसे ज़्यादा उज्या वाली कक्षा मानी जाती है और इसी तरीके से आपकी अब कक्षाएं होती है तो एक कक्षा के अंदर आपकी अब कक्षाएं अपस्थेत होती है मान के चलिए ये आपका परमानू है क्या है परमाणूं है अब परमाणूं के अंदर आपकी एक कक्षा है बन मिनिट रुकिएगा ये आपकी मान के चलिए नाविक हो गया और ये आपकी एक कक्षा हो गई ठीक है ये क्या हो गई आपकी एक कक्षा है और कक्षा के अंदर आपकी कई क्या होगी उपकक्षाएं हो अपक्ष करते हैं तो यह थोड़ा सा याद रखना है की कख्ष क्या होते हैं अब कक्षाएं क्या कहलाती है क्योंकि यहीं से आपके question पूंच लिये जाती है तो जो आप वाहू का सिध्धान्त होता है उसमें हमें यही पढ़ना होता है कि किस तरीके से आपके जो है यहाँ पर electron भरे जाती है ठीके तो यहाँ पर आपको यह बताया जो कक्षाएं है इसमें किस क्रम में होते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले दो electron भरे जाएंगे फिर आपके 6 फिर 10 फिर आपके 14 तो यह आपको क्रम भी बताया था और जो कक्षाएं होती है KLMN करके तो उसमें किस तरीके से 288888 इस तरीके से बोर भी उड़ी योजना के अनुसार ठीक है तो जब तक आप कक्षाएं और कक्षाएं नहीं समझेंगे तब तक आप बाहूस थेओरी जो है समझ नहीं पाएंगे तो पिछला लेक्षर देख लें एक बार ठीक है तो आप समझ गए सबसे पहले आपकी कक्षाएं होती है और उसके अंदर क्या होते हैं सबसेलिया सबकक्षाइं उपस्तित होती हैं तो इनी जो सबकक्षाइं हैं इसमें किस तरीके से एलेक्ट्रोन को क्रमबध रूप से भरा जाए बही आपका आप बाहु सिध्धान्त होता है या हम इसको परिभासा के तोर पर कह सकते हैं तत्वों के उलेक्ट्रोनिक बिन्यास को बनाना ही आप बाहु सिध्धान्त होता है अब आपको पता है सबसे जो निम्न उट्जा-इस्तर वाली कक्षा होगी मतलब उट्जा-इस्तर के अनुसार यहाँ पर आपके उलेक्ट्रोन भरे जाते हैं तो सबसे पहले जो सबसे कम उड़िया इस तरवाली ओपक्षा होगी उसमें एलेक्ट्रोन जाएगा तो सबसे छोटा मतलब जो सबसे निकाट स्थित होगा नाविक के तो सबसे जो कम उड़िया इस तरवाला कक्षा होता है वो ऐस होता है ठीक है फिर होगा आपका P फिर और इसमें एलेक्ट्रोन भी आपको पता है कि पहले दो भरे जाएंगे फिर छे भरे जाएंगे मतलब अधिक नहीं हो सकते कम हो सकते हैं ठीक है फिर आपके 10 भरे जाएंगे फिर 14 भरे जाएंगे तो यहां दो आप लाइने याद रखिएगा कि आपकी जो डी ओप कक्षा है एकौन से नमर की है तो S, P, D, तीसरे नमर की है तो इसमें कितने उलेक्ट्षण भर सकते हैं हैं इसमें आपके 10 उलेक्ट्षण भर सकते हैं तो D ओप कक्षा में 4 या 9 ऑग्ट्षण नहीं रह सकते थे क्यों क्योंकि जब तक एपने पहले बाली जो कक्षा होगी जैसे S ओ 10 एलेक्ट्रोन में ये बदल जाता था उसी तरीके से जो अपकक्षा है उसमें 6 और 13 नहीं रह सकते एक एलेक्ट्रोन लेगा है अपकक्षा से और 7 या 14 में बदल जाएगा तो किस तरीके से 7 या 14 में बदलेगा ए चीजें यहाँ पर आपको याद रखनी है इसका नियम हम देख लेते हैं कि किस तरीके से एलेक्ट्रोन को भरा जाता है तो एलेक्ट्रोन विभिनक अक्षों में उर्जा इस तरके बड़ते क्रम में प्रवेश करते हैं बड़ते क्रम का मतलब होगा कि सबसे पहले सबसे कम उर्जा इस तरवाले कक्षा में एलेक्ट्रॉन जाएगा फिर उससे ज़्यादा जिसकी उर्जा होगी फिर उससे ज़्यादा जिसकी होगी फिर उससे ज़्यादा जिसकी होगी इस तरीके से और फिर अंत में जो सबसे ज़ादा उर्जास तरवाला कक्षक होगा उसमें एलेक्ट्रॉन जाएगा ठीक है तो यहाँ पर यही बताया गया है कि एलेक्ट्रॉन पहले निमन उर्जास तरवाले कक्षकों में उसके पश्चात क्रमसा बढ़ते उर्जास तरवाले कक्षकों म तो 2P लिखिए मतलब यहां से 2P लिखेंगे आप फिर 3P लिखेंगे और S तरीके से ठीक है फिर आपको यहां पर बता दें कि सबसे पहले जो आपका एलेक्टॉन है वो नम नूर जा इस तर जो की आपका S होता है यहां पर जाएगा फिर S के बाद आपका 2S में जाएगा तो इसको हम इस तरीके से भी बनाते थे ठीक है इस तरीके से ऐसा करके एक क्रम बताता था कि किस तरीके से आपके जो एलेक्टॉन है वो भरे जाएंगे ठीक है तो सबसे पहले 1S में जाएंगे फिर कहां जाएंगे आपके 2S के बाद में 2P में जाएंगे फिर कहां जाएंगे 3S में जाएंगे फिर कहां जाएंगे 3P में जाएंगे फिर कहां जाएंगे 4S में तो यह क्रम चलता है तो यहाँ पर हमने लिख दिया है 1S सबसे निमन उर्जा इस्तरवाली काक्षा है फिर यह उस से जादा फिर यह उस से जादा यहाँ पर 2 है तो यहाँ पर S में कितने जा सकते है अधिक्तम अलेक्टरॉन 2 फिर यहाँ 3 है तो पहले तो 2 यहाँ पर भर गए नमनूर जा फिर आपका 2S बन हो जाएगा ठीक है इसी तरीके से यहाँ 5B में देखिए बी में 2 मतलब इसका कितना है 5 है तो इसमें 1S2 अधिक्तम 2 हो सकते हैं 2S2 और 2P बन इस तरीके से 2,4 और 1,5 हो गया ठीक है तो यह एक क्रम चलता है तो यह होता है आपके आप बाहू का सिध्धान्त जो की इंपोटेंट था और यह आपको याद रखने है इसके बाद आपके कई और थेओरिस आएंगी जैसे आपके पावली का सिध्धान्त जाते हैं क्वांटम संख्या भी आपकी चार प्रकार की होती है मुख क्वांटम संख्या क्या होती दिगशी क्वांटम चुम्बकिय क्वांटम चक्रन क्वांटम संख्या इनको हम समझेंगे क्योंकि यह आपके इलेक्ट्रोनिक बिन्यास पर ही डिपेंड होती है तो किस लगभग हमारे स्टाट लेक्चर हो गये हैं जिसमें लगभग लगभग हमारे बायोलोजी के सारे ही जो पात्रता परिक्षा में टॉपिक दिये गये हैं वो कवर होने वाले हैं तो उनके हम प्रैक्टिस सेट भी लगवाएंगे आपके लिए ठीक है और आपके पास में कि पिन्यास्सनी समंदिक हैं एक कबार हो जाएंगे तो फिर आपकी ततव जो अभी हमारे रहे गये हैं जो बर्गी करण हमने किया हुआ था पधार्तों का एक तो होता है भोते और एक होता है एक रासायने का थार पतर तो पतव में आपको पूरी आवर्थथ सारणी पड़नी पड़ेगी ठीक है जो तत्व मोफ Dynamic और अधात्व्यक तत्व ततव आजाएंगी अर्था धातू और अधातू और अपधातू आ जाएंगी ठीक है फिर हमें पढ़ना होता है योगिक योगिक में भी आपको कार्वनेक योगिक क्या होते हैं एकार्वनेक योगिक क्या होते हैं फिर आपको पढ़ना है मिश्रण मिश्रण में आपको पढ़ना समांग मिश्रण क्या है विश्मांग मिश्रण क्या है फिर जब ये आपके भोतेक और रासायने काधार पर पधार्थ की पिरकार हो जाएंगी तो हमें पढ़ना है पधार्थ के पिर्थक करण की बिधियां जहां से दो कौश्चन पूंचे जा ताकि जो अभ्यारती हैं वो confused हो जाएं ठीक है लेकिन हमें सारी चीजों को अच्छे से cover यदी हम करते हैं तो यकीन मानिए आप लंबे समय तक चीजों को याद रख पाएंगे और अच्छा score भी करेंगी ठीक है तो मिलते हैं अगले सेशन में तब तक के लिए शभी का बहु